Hello friends, welcome back to my channel. मेरा चैनल पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो देखिए पिछली वीडियो आपने सारी देखी है, मेरी पूरी रीत रिवाज से शादी हुई है और बहुत मज़ा आया हम सभी को, हमने एंजॉय भी किया। हमारे साथ साथ में आप सभी ने भी इन वीडियो को एंजॉय किया होगा, आई होप सो। एंड देखिए उसके बाद हम लोग का मिलने का जो प्रोग्राम रखा जाता है वो होता है, तो कोई भी अच्छा दिन देख करके रख लिया जाता है मिलने का प्रोग्राम। तो सभी घर परिवार के लोग आते हैं और सब दुल्हन से मिलते हैं, उसे नेक भी देते हैं। और दुल्हन के साथ में जो जो सामान आया होता है, मैं वो वीडियो लेना भूल गई थी आ, क्योंकि इतना वो रहता है, उस सब सामान को जमाना भी होता है और उसे अच्छे से रखना होता है, फिर सभी को दिखाना होता है। तो आ, कुछ लोग पहले आते हैं, कुछ बाद में आते हैं, इस तरह से आते जाते हैं। तो मैं उसी में उलझ गई और वीडियो लेना भूल गई थी। तो हमारे यहाँ का भी काफ़ी चीज़ें थी जो मैं, जैसे पल्ले का सारा सामान था उसकी वीडियो भी मैं आपको दिखाना भूल चुकी थी। तो बस इस तरह से कई चीज़ें ऐसे हो जाती है, घर की शादी रहती है तो बहुत काम रहते हैं। और देखिए इस तरह से हमारा मिलने का प्रोग्राम चल रहा था। तो यहाँ पर नेग में कोई सोना चांदी देता है, जैसे मेरे मम्मी ने कान के दिए हैं, बहन ने पाई जब दिए, मैंने नाक का कांटा दिया था, भाभी ने बिछुए दिए थे। इस तरह से हम लोगों ने दिए, काफ़ी ने नेक में लिफाफे दिए, एनवलप दिए, उनमें पैसा होता है तो सब अपने अपने हिसाब से देते हैं। लेकिन ये प्रोग्राम भी रखा जाता है और बहुत अच्छा लगता है। और उसके दूसरे दिन ही मैं निकल चुकी थी क्योंकि मेरे बच्चों के एग्ज़ाम थे। सुबह सुबह ही हम रवाना हो गए थे। भाई मुझे छोड़ने आ रहा था क्योंकि सामान बहुत ज़्यादा था तो गाड़ी से ही छोड़ना ज़रूरी भी था। सो बस भाई आया मुझे छोड़ने के लिए और बच्चे देखिए उनको आना नहीं था तो ऐसा मुँह बना रखा था उन्होंने। और देखिए मैंने जब बैग खाली करे थे तो मेरे मुझे जो वहाँ से सामान दिया गया था वो मैंने यहाँ रख लिया है और आपको भी दिखा देती हूँ। तो देखिए इस तरह से मुझे आ, कपड़े वगैरह मिले थे और आ, इनके भी कपड़े थे, बच्चों के कपड़े थे दोनों बच्चों के, और कुछ पैसे वगैरह भी दिए गए हुए थे वहाँ से। तो ये वाला जो ड्रेस है आ, वो मैं पापा ने बनवाया है मेरे लिए, ये वाला पूरा, और इस पर प्योर की ओढ़नी है। और ये जो भाभी सा है नए वाले, उनके वहाँ से आया, उनके पियर से जो आता है सभी के लिए आते हैं ये पोशाकें वगैरह ड्रेस, तो बस वो आए थे हमारे भी। और ये पाई जब हमको मम्मी ने दिए थे नेग में, तो बस ये सभी चीज़ें मुझे वहाँ से मिली है। और मैं जैसा कि मैं आप सभी को एक साल से बोलते जा रही हूँ, करीब एक साल तो हो ही चुका है कि मेरे यहाँ काम चल रहा है। काम कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा काम था छोटा सा, उसको ठेकेदार ने इतना खींचा है। ठेकेदार को एक बहाना मिल गया क्योंकि कुछ घर के ही लोगों ने उससे गाली गलौज करी तो उसको बहाना मिल गया कि बस अब काम करना ही नहीं है। तो हुआ ये था कि 9 सितंबर को मैंने ये काम शुरू करवाया था, इसने तोड़ा था और एक जड़ का बहाना करके फिर उसने छोड़ दिया कि अभी ये जड़ निकल नहीं रही है, उसके बाद ही काम शुरू करूँगा, अभी मैं ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ करके। तो मैंने उसको चौबीस अक्टूबर को दीपावली थी और उससे पहले नवरात्रि तो नवरात्रि से दो दिन पहले मैंने इस ठेकेदार को दस हज़ार दिए थे, लेकिन उसने इतना खींचा और अब जाकर के बारह सितंबर को उसने गेट लगाया, वो भी उसको इतनी मिन्नतें करनी पड़ी, हाथ जोड़ने पड़े, कई फ़ोन करवाने पड़े, उसके बाद उसने देखिए ये फाटक नौ, बारह सितंबर को लगाई इसने। नौ सितंबर को तोड़ा था बाउंड्री को और बारह सितंबर को उसने गेट लगाया और मैंने उसको पैसे दिए थे अक्टूबर से भी पहले मतलब बारह तेरह दिन पहले आप समझ सकते चौबीस अक्टूबर को दीपावली थी तो उससे भी काफ़ी पहले मैंने उसे पैसा दिया। लेकिन उसने काम नहीं किया और काम कुछ भी नहीं था, थोड़ा सा काम था और वो काम मेरा फाटक लगाने का काम नहीं था, मुझे कुछ और काम करवाना था। लेकिन अब मैंने सोचा कि बाउंड्री चारों तरफ़ से टूट रही है तो उसे ही सही करा दूँ, गेट लगा दूँ। तो मेरा काम क्या था कि ये जो है प्लॉट, ये अब हमारा ही था, लेकिन अभी मेरे देवर के पास है ये वाला। तो मैंने क्या सोचा था कि ये जो बाउंड्री है इसके पास से इस जगह से मैं सीढ़ियाँ बना लेती हूँ और यहाँ ऊपर इसे टच करा लेंगे। ये जो पिलर है इस पिलर के ऊपर होते हुए इस पिलर से ऊपर चली जाएगी सारी सीढ़ी। तो इस तरह से मेरा एक काम हो जाएगा। तो अंदर की तरफ़ लोग आएँगे जाएँगे नहीं, क्योंकि मुझे ऊपर के कमरे किराए चढ़ाने थे तो अंदर सुटेबल भी नहीं होता। अब वो लोग क्या बोलते हैं, इस गेट से यहाँ इस जगह से सीढ़ियाँ बनाना शुरू करो। तो मैं अगर बनाती हूँ तो मेरा ये गेट बंद हो जाएगा। मैं इस गेट को अभी बंद करना नहीं चाहती।